नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। आपको बता दें कि पश्चिमी यूपी के बासठ गांव में कांग्रेस की अब नो एंट्री है। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने। उपराष्ट्रपति jagdeep dhankhar की मिमिक्री करने को लेकर अब खाप का यह फरमान सामने आया है, जहां पर उन्होंने साफ तौर पर कांग्रेस की एंट्री पर पाबंदी लगा दी है तकरीबन बासठ गांव में। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने, उपराष्ट्रपति jagdeep dhankhar की मिमिक्री मामले की तपिश अब बागपत भी पहुंच गई है। बागपत के फैजपुर निनाना गांव में धनखड़ गोत्र के लोगों की एक पंचायत हुई और इसमें उपराष्ट्रपति jagdeep dhankhar के अपमान पर कड़ा रोष प्रकट किया गया। पंचायत में निर्णय लिया गया कि कांग्रेस और तृणमूल कांग्रेस के नेताओं को पश्चिमी उत्तर प्रदेश के बासठ गांवों में घुसने नहीं दिया जाएगा। आपको बता दें कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में धनखड़ गोत्र के बासठ गांव हैं। धनखड़ गोत्र के लोग सभी गांवों में जनसंपर्क करेंगे। साथ ही पंचायत में संसद के घेराव का भी निर्णय लिया गया है। ये पंचायत फैजपुर निनाना गांव के पूर्व प्रधान हरेंद्र धनखड़ के घर में हुई। इसमें हरेंद्र सिंह ने कहा कि संसद में jagdeep dhankhar जी का जो मजाक उड़ाया गया है, उसके विरोध में इस पंचायत का आयोजन किया गया। जिन लोगों ने ऐसा किया उनका हम हमेशा विरोध करेंगे। पूरी पंचायत में यह डिसीजन लिया गया है कि हम ऐसी पार्टी या ऐसे आदमी के साथ नहीं रहेंगे जो हमारी बिरादरी का अपमान करेगा। उन्होंने आगे कहा कि धनखड़ गोत्र के गोल हरियाणा और राजस्थान में है। किसी भी कीमत पर ये लोग बेइज्जती बर्दाश्त नहीं करेंगे। तीन चार दिन पहले वहां मीटिंग भी हुई, धरना प्रदर्शन भी हुआ। हम भी पंचायत करने के बाद अपना काम चालू करेंगे। अगर उन्होंने माफी नहीं मांगी तो धरना प्रदर्शन करेंगे। आपको बता दें कि फैजपुर निनाना गांव में आयोजित धनखड़ खाप की बैठक में लोगों ने कांग्रेस और टीएमसी के सांसदों पर उपराष्ट्रपति का अपमान करने का आरोप लगाते हुए नाराजगी जताई। वहां नेत्रपाल धनखड़ ने कहा कि संसद में उपराष्ट्रपति और कांग्रेस और टीएमसी के सांसदों ने जो अपमान किया इसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इसके विरोध में समाज के लोग उतरेंगे और संसद तक विरोध करेंगे। इस मामले में Rahul Gandhi माफी मांगे, अगर माफी नहीं मांगेंगे तो हम धरना प्रदर्शन करेंगे, संसद का घेराव करेंगे। इस घटना से सभी लोग दुखी हैं। Jat समाज एकजुट होगा और जिन्होंने यह गलती की उनका बहिष्कार करेगा।
आपको बता दें कि निनाना गांव के पूर्व प्रधान हरिंदर सिंह ने कहा कि बागपत जिले में धनखड़ खाप के दो गांव हैं, जबकि देश भर में बासठ गांव धनखड़ खाप के हैं। उन्होंने कहा कि उपराष्ट्रपति का अपमान करने वाले Congress और टीएमसी के नेताओं का धनखड़ खाप के बासठ गांव में विरोध किया जाएगा और उन्हें गांव में घुसने की इजाजत नहीं होगी। इस मौके पर सुखबीर सिंह मैनेजर, हरेंद्र मदन, भोपाल सुरेंद्र, सुख कामपाल, सत्येंद्र, किरणपाल, आनंद, राजेंद्र समेत अन्य नेता जो है मौजूद थे। बता दें कि संसद के शीतकालीन सत्र में जबरदस्त हंगामा हुआ, जिसके बाद 141 ये आंकड़ा बढ़ चुका है। एक सौ आपको बता दें कि तैंतालीस सांसदों को हंगामा करने की वजह से निलंबित कर दिया गया। ऐसे में विपक्षी सांसद 19 दिसंबर को संसद भवन के बाहर बैठकर प्रदर्शन कर रहे थे और इसी दौरान तृणमूल Congress के सांसद Kalyan Banerjee ने राज्यसभा के सभापति jagdeep dhankhar की नकल उतारकर मिमिक्री की, जिस पर उपराष्ट्रपति भड़क गए। उपराष्ट्रपति ने इस घटना को शर्मनाक बताते हुए कहा कि यह हास्यास्पद है और अस्वीकार्य है कि एक सांसद मजाक उड़ा रहा है और दूसरा सांसद इस घटना का वीडियो बना रहा है। दरअसल जब Kalyan Banerjee मिमिक्री कर रहे थे तो उस दौरान Rahul Gandhi जो है वो यहाँ पर बैठ के इसका मजाक उड़ाते हुए नजर आ रहे थे। Rahul Gandhi जो है इस पूरी घटना का वीडियो बना रहे थे और वीडियो बनाते हुए जो है अगर आप कहेंगे कि का जो एक्शन था उनके फेस पर स्माइल नजर आ रही थी। पहले वो वीडियो बनाया, फिर वीडियो बनाकर फिर वहां पे खड़े रहे वो और देखते रहे। यही नहीं, सबसे बड़ी बात तो ये है कि वहां पर विपक्ष के कई और बड़े सांसद भी मौजूद थे जो इस पूरे कृत्य में भाग लिए हुए थे, जो इस पर मजे ले रहे थे, जो शायद इसे हंस रहे थे, उनके लिए नौटंकी थे और उनके लिए बहुत नॉर्मल था कि एक संवैधानिक पद पर बैठा हुआ व्यक्ति जिसका औहदा इतना बड़ा है, वो देश का उपराष्ट्रपति है, लेकिन उसके लिए ऐसे मजाक इसके पद का बनाना, इस तरीके से उस व्यक्ति का मजाक उड़ाना सिर्फ और सिर्फ इसीलिए क्योंकि उस व्यक्ति या फिर उसके पद द्वारा जो है कई सारे सांसदों को निलंबित किया गया है, एक बहुत ही आप कह सकते हैं नॉर्मल बात थी। लेकिन इस मामले को लेकर प्रधानमंत्री Narendra Modi से लेकर राष्ट्रपति जो है द्रौपदी मुर्मू तक सभी ने इसका पूरी तरीके से अगर आप कहेंगे कि विरोध किया और ये भी कहा कि इस तरीके का कृत्य बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। पीएम Modi ने तो यहाँ तक कह दिया कि मैं तो 20 साल से इस चीज को झेल रहा हूं। राष्ट्रपति ने यह भी कहा कि इस तरीके के कृत्य काफी ज्यादा अगर आप कहेंगे सवालों को जन्म देते हैं, क्योंकि इस तरीके से उपराष्ट्रपति के पद का अपमान बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कई सारे सांसद थे और ऐसे में उन्हें अपने विवेक का इस्तेमाल करना चाहिए था। अब आप देखेंगे तो इसे लेकर Jat समाज जो है काफी ज्यादा नाराज था। हाल ही फिलहाल में उन्होंने Congress कार्यालय के बाहर प्रदर्शन किया। यही नहीं, कई जगहों पर तो Rahul Gandhi और साथ ही साथ Kalyan Banerjee के पुतला जो है उसे भी फूका गया।
और इसी तरीके से ये गुस्सा या आक्रोश बढ़ता गया। Jat समाज के लोगों ने तो इन्हें चेतावनी देते हुए ये भी कह दिया था कि Lok Sabha के जो चुनाव है उसमें इसका हिसाब जो है वो बराबर करेंगे। यानी साफ तौर पर Congress की मुश्किलें जो है इस मामले को लेकर लगातार बढ़ती हुई नजर आई। अब ऐसे में अब एक बार फिर अगर आप देखेंगे तो ये खाप की जो बैठक हुई है इसमें भी फैसला ले लिया है कि यहाँ पर यानी आपको बता दें कि 60 से बासठ गांव ऐसे हैं जहां पर Congress की नो एंट्री का फरमान जारी कर दिया गया है। उपराष्ट्रपति की मिमिक्री घटना पर यह जो है अपमान करने वाले मामले पर यह कड़ा रोष है। धनखड़ गोत्र के लोगों की बैठक khap panchayat हुई, बिरादरी में अपमान पर Rahul Gandhi माफी मांग लेंगे, ऐसी बात जो है कही गई है। तो आप देखें कि एक तरफ 2024 के Lok Sabha चुनाव को लेकर Congress लगातार तैयारी कर रही है, लगातार ये कह रही है कि जिस तरीके से एक बड़ी हार हुई मिली उन्हें जो है राजस्थान और छत्तीसगढ़ में, इसे कंपनसेट जो है वो 2024 के Lok Sabha चुनाव में करना चाहते हैं। लेकिन उसे ठीक पहले अगर आप देखेंगे तो Congress के लिए चीजें और ज्यादा बद से बदतर होती जा रही है। पहले अपने दो जगह जहां पर उनकी मजबूत पकड़ थी यानी छत्तीसगढ़ और राजस्थान में सरकार जो है सत्ता से उन्हें आप कह सकते हैं सत्ता गंवानी पड़ गई। और अब 2024 के Lok Sabha चुनाव की तैयारियां कर रहे थे, रणनीति तैयार कर रहे थे, यहाँ पर BJP को पछाड़ने की सोच रहे थे, लेकिन यहाँ पर अगर आप कहेंगे कि एक मजाक का भाग बनकर Congress ने अब अपना ही मजाक बना लिया है और 2024 Lok Sabha चुनाव से पहले ही उन्हें अब कड़ा जो अगर आप कहेंगे रोष देखने के लिए लोगों के में उनके प्रति देखने के लिए मिल रहा है। अभी अब इस मामले में अगर आप देखेंगे तो साफ तौर पर Congress के लिए बहुत बड़े झटके के तौर पर इसे देखा जा रहा है कि अब बासठ गांवों में Congress या तृणमूल Congress यानी टीएमसी के लोगों को, पार्टी को या उनके नेताओं को वहां पर घुसने की इजाजत ही नहीं दी जाएगी, ऐसा khap panchayat में फैसला लिया गया। और यह भी कहा जा रहा है कि वो गाँव गाँव जाएंगे और इसके बारे में वहां पर जो लोग मौजूद है उन्हें जानकारी देंगे और बताएंगे कि यहाँ पर किसी भी तरीके से ऐसे लोग, ऐसे व्यक्ति, ऐसे पार्टी की कोई एंट्री नहीं होगी जो लोग, जो पार्टी उपराष्ट्रपति jagdeep dhankhar के मजाक बनाने में, उनके अपमान करने में भागी थे। यानी साफ तौर पर अगर आप देखेंगे पश्चिमी यूपी के बासठ गांव में Congress की अब नो एंट्री हो गई है और Congress अब यहां से बचकर नहीं निकल सकती है, भाग नहीं सकती है। डैमेज कंट्रोल करने का प्रयास तो किया जा सकता है, लेकिन अब Rahul Gandhi की माफी की मांग उठ रही है कि Rahul Gandhi Kalyan Banerjee इस मामले को लेकर माफी मांगे और अगर Rahul Gandhi माफी नहीं मांगते हैं तो ये रोष और भी ज्यादा कड़ा होगा, ये प्रोटेस्ट और भी ज्यादा बढ़ता जाएगा। और सबसे बड़ी चीज खाप और जो Jat लोग हैं वो जो है उनकी नाराजगी भी Rahul Gandhi और Congress से समय के साथ और ज्यादा बढ़ती हुई नजर आएगी। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया है कि पूरा मामला क्या है, किस तरीके से Congress के लिए बड़ा झटका है। पश्चिमी यूपी के बासठ गांवों में Congress की अब नो एंट्री है। उपराष्ट्रपति के अपमान के मामले में खाप का यह फरमान सामने आया है जो Congress के लिए एक बड़े झटके के तौर पर देखा जा रहा है। तो ऐसे में हमने आपको ये पूरा मामला विस्तार से बताया और इस मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें Comment सेक्शन में Comment करके जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।